प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, पूरा दिन हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं और जो शब्द यह बताते हैं कि हम क्या कर रहे हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें क्रिया कहते हैं या वर्ब कहते हैं। आइए उदाहरणों से और समझें। इस चित्र में बंदर क्या कर रहा है? बंदर पेड़ पर बैठा है। हवाई जहाज क्या कर रहा है? उड़ रहा है। बच्चा क्या कर रहा है? रो रहा है। तो बच्चों, यह सभी शब्द बैठा, उड़, रो, यह क्या बता रहे हैं कि क्या कार्य हो रहा है। और जो शब्द यह बताते हैं कि क्या कार्य हो रहा है उन्हें क्या कहते हैं हम? क्रिया शब्द कहते हैं। तो बच्चों, क्रिया के जो शब्द होते हैं वह मूल धातु से बनते हैं। कैसे? आइए इस तालिका से समझें। सो, सोना, सोएगा, सोएगी, सो रहा। चल, चलना, चलेगी, चलें, चलो। जा, जाना, जाती है, जाएगी, जाओ। रो, रोना, रोएगी, रोई, रोता है। पी, पीना, पिएगी, पिया, पियोगी। लिख, लिखना, लिखेगी, लिखो। उठ, उठा, उठना, उठेगी, उठती है। कूद, कूदना, कूदेगा, कूदेगी, कूदो। तो इस प्रकार से क्रिया शब्द बनते हैं। आइए अब क्रिया के भेद समझते हैं। क्रिया के दो मुख्य भेद हैं, वे हैं सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अब इनमें अंतर क्या है? उदाहरण दिए गए चित्रों में हमें मिलेंगे। सुमित पानी पी रहा है, इसके अंदर बच्चों जवाब मिल रहा है क्या? किसका जवाब मिल रहा है? क्या का जवाब मिल रहा है। सुमित पानी पी रहा है। रहीम केला खाता है। महक गाना गा रही है। जिस क्रिया के साथ कर्म होता है वह सकर्मक क्रिया है। अगर आप इस शब्द को तोड़ेंगे तो भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, कर्म के साथ सकर्मक क्रिया। अब आते हैं अकर्मक क्रिया पे, इसमें कर्म नहीं है। सूरज उगता है, यास्मीन नाचती है, आर्यन नाच नहा रहा है। तो बच्चों, इन सभी चित्रों में जो वाक्य हमें समझ आ रहे हैं, दिए गए भी हैं, उसमें क्रिया के साथ कर्म नहीं है। तो यह क्या हुई? यह हुई अकर्मक क्रिया।
अब बात करते हैं क्रिया के कुछ अन्य भेदों की। सबसे पहले सहायक क्रिया अर्थात हेल्पिंग वर्ब। मुख्य क्रिया की सहायता करने वाले शब्द को सहायक क्रिया कहते हैं। विकास चाय पी रहा है, नव्या गीत गा चुकी है। पी गा मुख्य क्रियाएं हैं, रहा है चुकी थी सहायक क्रियाएं हैं। अब देखते हैं संयुक्त क्रिया। जब वाक्य में एक से अधिक क्रियाओं का प्रयोग होता है तो वह संयुक्त क्रियाएं बन जाती हैं। जैसे वह स्कूल चला गया, खिलौना टूट गया, चला गया टूट गया, यह क्या है? संयुक्त क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया कॉजेटिव वर्ब। जब कर्ता स्वयं कार्य ना करके दूसरे से कराता है या उसे प्रेरित करता है तो वह कौन सी क्रिया होती है? प्रेरणार्थक क्रिया। उदाहरण देखिए, हम माली से पौधे लगवाते हैं, हम स्वयं नहीं कर रहे, हम किसी और से ये कार्य करवा रहे हैं। अध्यापक छात्र से पाठ पढ़वाते हैं, यहाँ पर भी अध्यापक स्वयं नहीं पढ़ रहे हैं, वे किसी से पढ़वा रहे हैं, किसी को प्रेरणा दे रहे हैं पढ़ने के लिए। तो यह कौन सी क्रिया हुई? प्रेरणार्थक क्रिया। पूर्वकालिक क्रिया, वर्ब ऑलरेडी डन। जो क्रिया मुख्य क्रिया से पहले समाप्त हो चुकी हो उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। फूलदान गिरकर टूट गया, फूलदान टूट गया एक वाक्य हो सकता था, हमने यहाँ क्या कर दिया? फूलदान गिरकर टूट गया। तो टूटने से पहले क्या हुआ था? वह गिरा था। इसी तरह से पानी बरस कर निकल गया, पानी निकल गया लेकिन निकलने से पहले क्या हुआ? वह बरसा। द्विकर्मक क्रिया, वर्ब विथ टू ऑब्जेक्ट्स। जब वाक्य में दो कर्म होते हैं, कैसे? माँ ने बच्चे को दूध पिलाया। यदि हम कहते माँ ने बच्चे को पिलाया तो एक कर्म होता, माँ ने बच्चे को दूध पिलाया, दो चीजों पर क्रिया का प्रभाव पड़ रहा है, तो यह क्या हुई? द्विकर्मक क्रिया। मैंने नेहा को मिठाई खिलाई, मैंने नेहा को खिलाया, मैंने नेहा को मिठाई खिलाई, तो नेहा पर भी प्रभाव पड़ रहा है और मिठाई पर भी प्रभाव पड़ रहा है। तो बच्चों, क्रिया शब्द हमारी दिनचर्या का एक अभिन्न अंग है। हम पूरा दिन ही कोई ना कोई कार्य करते हैं। तो बच्चों, आशा करते हैं क्रिया, क्रिया के भेद, यह सब आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अभ्यास कीजिए। आज की कक्षा में आने के लिए धन्यवाद।